राम राम जी। आज आप लोगों का स्वागत है LALA Ji Ka dhaba में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ आंवला का अचार। आपने गाजर मूली का अचार तो बहुत सारा है मेरा तो इस वजह से मैं एक दूसरा अचार भी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये दो किलो आंवला है, इसको बढ़िया से हमने धो लिया है और धोने के बाद इसको हम उबाल देंगे। अगर हमारी गा, अगर हमारी आंवला का अचार की रेसिपी आपको पसंद आता है तो इसको लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि मैं नई नई वीडियो नई नई रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो ये हमारा दो किलो आंवला है और इसको हम पानी आंवले के बराबर रख दिए हैं और इसको हम बैठा देंगे उबालने के लिए ढक के। देखिए इसके, इसमें डलने वाले मसाले हैं, अजवाइन है, सौंफ है, मेथी है, दोनों सरसों है, पीला और काला, और ये सरसों का तेल है, लाल मिर्च पाउडर है, धनिया पाउडर है, ये सौंफ है, और ये देखिए ये सरसों है, काली और पीली दोनों। अगर आपके पास पीली हो तो पीली यूज़ कर सकते हैं, काली हो तो काली यूज़ कर सकते हैं। और यहीं पे लाल मिर्च सामने है और नमक है, धनिया पाउडर है, हल्दी सबसे कम है। ये अचार का इंग्रेडिएंट्स है। और आप लोग के गाजर और मूली का जो हमने अचार डाला था और आपको इतना पसंद आया है, और ये भी उतना ही बढ़िया बनाया हूँ। और ये भी जो मैंने वो तो अचार मैंने एक हफ्ता के लिए बनाया था, ये मैंने एक महीना के लिए बनाया है। और देखिए सरसों को मैंने मिक्सी में डाल दिया है, ये दोनों सरसों को। और यहीं पे हम मेथी डाल देंगे, मेथी हमने डाल दिया यहीं पे। और यहीं पे हम डाल रहे हैं सौंफ। इन जितने भी मसाले हमने सारे खड़े दे रखे हैं इसमें डाल दिए हैं। और इसी में हम डालेंगे पचास ग्राम सरसों का तेल। इसमें हम पानी से नहीं पीसेंगे, क्योंकि हम पानी से पीसते हैं तो अचार ख़राब हो जाता है, और अगर धूप नहीं निकला, ठंड का मौसम है, तो अचार ख़राब होने लगता है। तो मैं ऐसा आपको ट्रिक्स बताया हूँ इसमें कि आप अचार को धूप दिखाने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। और देखिए हमारे आंवला हमने चेक कर दिया, और आंवला को बढ़िया से उबल जाना चाहिए ताकि ठंडा होने के बाद आराम से बीज निकल जाए। देखिए हम एक फ्राई पैन लिए हैं और इसमें भी हमने ये लगभग डेढ़ सौ ग्राम तेल डाला है, पचास ग्राम उसमें डाला, डेढ़ सौ ग्राम इसमें हमने तेल डाला है। और जो भी हम मसाले, अगर आपका मसाला नहीं पीस पाता है बढ़िया से तो उसमें थोड़ा सा आप पानी डाल सकते हैं, क्योंकि हमें मसाले को फ्राई करना है। अगर नहीं तो देखिए ये, ये हमारा मसाला है, इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाला है, इसी वजह से मैं आपको बता रहा हूँ।
और इस जितने मसाले हमने मिक्सी में पीस रखे थे उसको इसमें तेल में हम डाल दिया और बढ़िया से मसाले को हम भून देंगे ताकि हमें धूप दिखाने की कोई ज़रूरत, अगर धूप नहीं भी निकले तो कोई बात नहीं है। अगर धूप निकले दिखाई दे तो बढ़िया बात है, लेकिन अगर धूप नहीं निकलता तो भी कोई दिक्कत नहीं है। एक महीने तक ये आपका अचार का मसाला, अचार कुछ भी ख़राब नहीं होगा इसमें से। इसको बढ़िया से आप भून दें। ये मसाला जितना हम भून देंगे, भूनने का मतलब है कि लगभग दस मिनट तक इसको धीरे गैस पे भून दें। और देखिए इसमें मिक्सी उक्सी में बहुत इसमें मसाला, वो तेल डालने की वजह से ना मिक्सी में चारों तरफ़ तेल और मसाले हो गए थे। तो ये जितना हमने पानी डाला इसको सारे को हम पानी को ख़त्म कर देना और यहीं पे लाल लाल मिर्च पाउडर और धनिया हल्दी पाउडर, ये दोनों हम इसमें डाल देंगे। यहीं पर हम डाल दिया है नमक। आप नमक देख लें कि दो किलो में कितना डालना है, उस हिसाब से नमक डाल दें। और उसमें साथ में ही देखिए अजवाइन हमने डाला है बगल में, जो बचा था सौंफ, कुछ तो हमने सौंफ उसमें डाल दिया, कुछ इसमें डाल दिया, कुछ मेथी पीसने के लिए डाल दिया, कुछ बचा कर रख दिया खड़े के लिए। और इसको बढ़िया से भून दें आप मिलाते हुए। तो ये देखिए हम बढ़िया से भून लेते हैं। अगर ये हमारी अचार की रेसिपी आपको पसंद आता है, इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इसके बारे में और भी आपको पता है तो ज़रूर बताइएगा ताकि मैं सारे दोस्तों से बता सकूँ। और यहीं पे हमने 50 ग्राम तेल और भी डाल दिया है। और जो हमारा आंवला उबल गया उसको पानी हमने छान लिया है। और आंवले को हम जितना देखते हैं इसमें आठ आठ पाँच छः छः इसमें पीसेज होते हैं, देख रहे हैं ऐसे पीसेज, वो सारा पीसेज हमने बाहर एक एक करके एक करके निकाल दिया है। ताकि छोटा छोटा पीस होगा तो खाने में भी आराम होगा और देने में भी आराम होगा। क्या करते हैं बच्चे या बड़े ज़्यादा दे देते हैं और फेंक देते हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर बच्चे ज़्यादा खाना है तो दो पीस दे देंगे। तो इस तरह से आप आंवला का अचार बनाएँ और आप कमेंट में ज़रूर ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपका अचार कैसे बना। और देखिए हमारा मसाला एकदम भून के फिट हो गया। जितना हमने पानी डाला था टोटली पानी हमने जला दिया है इसमें से। और फिर हम इसको और इसमें मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद 10-15 मिनट तक छोड़ देंगे। उसके बाद जिसमें आपको जार में कोई भी ढक्कन वाली चीज़ हो जिसमें आप बंद करके रख सकते हैं, उसमें आप डाल दें और महीनों खाएं। ये देखिए हमारा जो हमारा पूरा हमने तोड़ दिया था, पीसेज कर दिया आंवला के, और जो मसाले हैं वो मसाले इसमें हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए हमारा देखने में इतना लजीज लग रहा है और बना भी बहुत लजीज है, क्योंकि हमारे ढाबे पर मैंने बना के ग्राहकों को सारे लोग को सर्व करता हूँ एक एक दो दो पीस। लोग कहते हैं बहुत बढ़िया आंवला का अचार बना है। तो फिर अभी हम जस्ट कैरी या आमी का अचार भी बनाने वाला हूँ, क्योंकि सीज़न आने वाला है और बहुत से हमारे व्यूअर का रिक्वेस्ट भी है। और जितने भी हम आपको वीडियो बना रहे हैं, दिखा रहे हैं, ये सारा रिक्वेस्टेड वीडियो है।
तो इस तरह आप बनाएँ अचार और खाएँ। और आंवला का अचार तो खाना स्वास्थ्य के लिए इतना लाभदायक है कि समझिए कि सबसे फ़ायदेमंद आंवला का अचार है। आम का अचार तो फिर भी नहीं है, लेकिन आंवले का अचार तो खाना बहुत स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। तो इसे थोड़ा थोड़ा ही खाएँ, लेकिन ज़रूर खाएँ आंवले का अचार और बनाएँ। और देखिए हमने एक जार में भर दिया है और इसको हम एक एक पीस, दो दो पीस, एक दिन मैंने इसको बंद करके रख दिया ताकि पूरा मसाला इसमें मेल्ट हो जाए। और दूसरे दिन देखिए इसमें टोटल 300 ग्राम तेल डाला है, दो किलो अचार है आंवले का और इसका वेट लगभग तीन किलो के करीब हो चुका है। तो देखिए हम निकाल कर आपको एक दिन के बाद दिखा रहे हैं ये। ये देखिए अचार हमारा कितना बेहतरीन बना है। तो फिर हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए राम राम जी।